कि आप टोक्यों से पहले अलेंपिक साइच कॉर्ट में प्रेक्टिस करना चाहती थी अब गोची बावली में आपकी प्रेक्टिस कैसी चल रही है कि अब गोची बावली में प्राक्टिस बहुत अच्छा चल रही है क्योंकि अवी अलम्पिक स्टेरियम बट बड़ा है और वो अच्छी बावली में तो इसलिए मैं ये सोचा की तीक है अगर अच्छा स्टेरियम है तो क्यो वो अपर्चिनिटी है तो क्यो ने के लुकर के कि सब्दी हमारे में भाल मुखवसेश करकी। और ड्यूरी में प्रमाइस करें लोग। और प्रमिशन के जानल स्टेरियम ज стрेयम पहल का थाagtाम क्योंकि कि अव सुन इस अवाल मैं पन्सेरिया Question तो इसलिए में सोचा तीक है अगर अभी से स्टार्ट किया तो बड़ा स्टेरियों में केला तो टोक्यों जाने के बाद उतना मुश्किल नहीं होता है इसलिए सिर आपके परिवार जन्वी मेरे सामने है मैं उनको प्रणाम करता हूं मुझे याद आता है कि गोपी जन्जी ने एक इंट्रूल में कहा था तो उन्होंने रियो ऑल्लेंपिक के पहले आपका फोन ले लिया था आपको आइस-क्रीम भी खाना फॉलाव नहीं किया अभी भी आपके आइस-क्रीम खाने पर पापत दी लगी हुए या कुछ छुट मि क्योंकि एक अथलीट के लिए डाइट बहुत इंपोर्टन है और याभी ओलंपिक्स है तो तैयारी कर रही हूं तो और इसक्रीम उतना नहीं काती हुए बस कभी-कभी काती हुए देगे शिंदु जी माता प्युता दोनों खुद स्पोर्स में रहे हैं और इसलिए मेरा मन करता है आज मैं उनसे भी एक बात धिरूर करूंगा आपको नमश्कार आप यह बताईए जब किसी बच्चे की रुची खेल में जाने की हो तो कई परेंट्स के लिए बहुत मुश्किल होता है बहुत सारे लोगों को धेरो आशंका है रहती है आप ऐसे सभी परेंट्स के लिए क्या संदेज देना चाहेंगे अगर अपने बच्चे हेल्थ वाइस अच्छे हुए तो सुब कुछ बड़ा होगा क्योंकि आप तोड़ा खेलेंगे तो आपका हेल्थ अच्छा होगा आटोमेटिकली आपका कॉंसेंट्रेशन बढ़ेगा हर इस्यूस में आप लोग यह मात्पिता है अपने बच्चों को स्पॉर्ट्स परसन बनाने के लिए कैसी पैरेंटिंग करनी होती है कि सर्प्राइंटिंग तो फस्ट पेरेंट्स ही तो डेडिकेट करना चाहिए सब्सक्राइब करना है यहाँ तो मोटिवेट देम एंड आप तो जानते हैं गवर्म उपर करने के लिए महनत करना है और अच्छा नाम कमाना है करके हम उनको को सहित करके हर जो भी बच्चों को हम यह पहले सिखाना है कि रस्पेक्ट देना जो भी है रस्पेक्ट दो और उनका आशिरवाद लो कि सिंदु जी आपके माता पिता ने आपको 20 चैंपियन बनाने के लिए बहुत त्याग किये हैं उन्होंने अपना काम कर दिया है अब आपकी बार यह हैं आप खुब महनत किजिए और मुझे विश्वास है कि इस बार भी आप जरूर सफल होगी और इदर सफलता के बाद म झाले के दियन चौर आपके लिए और लिए बा इस अपना दोर लंग RICHARD II दूरर आपके लिए खको ऴंए रिया हैं तो सब साल हो तापके लिए स सराजे और मुझे जएल कि पाले आपके घूर साज़ा आपके पर खलेजा ह।